चतरा के घोर नक्सल प्रभावित कुंदा प्रखंड के जगन्नाथपुर गांव के लखन बैगा का परिवार आज सिस्टम के रहनुमाओं की लापरवाही का शिकार हो गया है। दरअसल सरकारी एंबुलेंस से तीन माह पूर्व अस्पताल भेजे गए लखन बैगा का कोई अता पता नहीं है। तीन माह पूर्व उसे गंभीर अवस्था में सड़क से उठाकर डॉक्टरों के द्वारा बेहतर इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया था, लेकिन अब तीन महीना बीत जाने के बाद भी उसके बारे में किसी का कुछ पता नहीं है। लखन की पत्नी, बुढ़े पिता व बच्चे परेशान हैं और उसके घर आने की आस लगाए बैठे हैं। दरअसल तीन माह पहले तबीयत खराब होने पर मुखिया के कहने पर प्रतापपुर के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा एंबुलेंस से लखन को चतरा सदर अस्पताल भेजा गया था, जहां से उसे हजारीबाग रेफर कर दिया गया। उसके बाद से लखन का कोई अता पता नहीं है। वो कहाँ है और किस परिस्थिति में है, ये तक बताने वाला कोई नहीं है। पत्नी सुनीता बैगा ने उपायुक्त से उसके लापता पति की तलाश करने में उसका सहयोग करने की गुहार लगाई है।
हम जाते हैं अस्पताल में से सहिया दीदी और मुखिया भेज दिया हम गिर गया हमारे पति तो सहिया दीदी मुखिया ले गया कहीं ले गया कुंदा डॉक्टर भेज दिया से ले गया चतरा इलाज करे कहीं कहाँ ले अथी कहीं बुलस मंगैया कि कस मंगैया से और कहीं चतरा ले जा कि कहाँ ले जा क्या जाने।
का चीज से ले गया? हम्म, कितना दिन पहले?
तीन महीना हो गया अभी नहीं लौटा है। खोजे तो कुछ बोलबे नहीं करे मुखिया जिन भेजा से मुखिया तो लुका जाता है। हम थाना में गए बीडीओ में गए और फिर ले जा मुखिया फिर गए सहिया दीदी पचरुखिया भी गए कोई कुछ बोलबे नहीं करते।
हाँ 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 हम्म। थाना का बोला आपको?
थाना तो बोल एलथिन मुखिया के नाने ले ले गेला से मुखिया कहा है कि अब का जाने हम तो भेज दिए इलाज करेला।
हाँ।
बोले कौन कहलथिन कि ऐसा दो दिन में हम पता लगाते हैं तब फिर कहेंगे। दुए दिन होते थे मंगरवा के मंगर सोमवार दो दिन कुदलिए। का कर एक बोझा लकड़ी बेचे तो खाए गरीब आदमी है तो कुछ की चार गो बाल बच्चा पाले थी तो।
मजदूरी।
और कहाँ भोला हुआ से पचरुखिया टिकुलिया टाट से और मुखिया लगा है। अब यही पतला पखाना हो अब करे छले से इलाज करे के खातिर अब सरकारी गाड़ी है।
जब चिकित्सा प्रभारी से पति के बारे में जानने के लिए कोशिश की गई तो उसे हजारीबाग जाकर पति के बारे में पता करने की सलाह दी और उसे लौटा दिया।
लखन बैगा जो जगन्नाथपुर का है, सो उसका डायरिया धर ले था, तो कुंदा हॉस्पिटल में इलाज कराने के लिए आ रहा था। इलाज कराने के दौरान में वो बेहोश हालत में गिर गया। गिर जाने के ग्रामीण सूचना दिया स्वास्थ्य सहिया के, और स्वास्थ्य सहिया ने इलाज कराने के लिए आपको प्रभारी प्रतापपुर को बोला। 108 गाड़ी आया और उनको क्या बोलते प्रतापपुर से चतरा ले गया गया। और चतरा के बाद लखन बैगा किस हालत में है, कब तक इलाज हो रहा है, उनका परिजन को खोज रहे हैं, लखन बैगा का अता पता नहीं है।
और ये स्वास्थ्य विभाग की इतना घोर लापरवाही है कि आदिम जनजाति के लोग के भी पर भी ध्यान नहीं है। लखन बैगा के भेजला आपको मान के चलिए कि 20 अक्टूबर को भेजा गया।
बहरहाल अब देखना दिलचस्प होगा कि लापरवाह सिस्टम के रहनुमा लखन को ढूंढ पाते हैं या लकड़ी बेचकर अपना और अपने बच्चों के साथ साथ बूढ़े ससुर का पेट पाल रहे लखन की लाचार पत्नी बेरुखी की जिंदगी जीने को विवश रहती है। पंजाब केसरी टीवी के लिए चतरा से अशोक तुलसियान की रिपोर्ट।